फिर से कब लाइव आऊँगा मुझे खुद पता नहीं है, इसलिए जो मौका आपको मिला है उसका लाभ उठाइए। फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को हिट कर दीजिए। ऐसा करने से हमारी ऑर्गेनाइजेशन और आगे जाएंगी। चलिए शुरुआत करते हैं पढ़ना bootstrap 5 को। ज़रा वेबसाइट ओपन कर लीजिए v five dot get bootstrap dot com. पहले ये जानिए कि bootstrap को पढ़ते क्यों है। जनरली responsive वेबसाइट बनाने के लिए bootstrap को पढ़ा जाता है। responsive वेबसाइट वो कहलाता है जो अपने आकृति में बदलाव करता हो डिवाइस के अनुसार। जनरली वेबसाइट कहाँ कहाँ पे खुलता है? computer पे, टैबलेट पे, मोबाइल पे। तो अगर कोई वेबसाइट computer पे खुलने के बाद जब वो मोबाइल पे खुलेगा तो अपने अगर आकृति में बदलाव करेगा तो उसे कहा जाएगा responsive वेबसाइट। जैसे देखिए computer पे WAP Institute की वेबसाइट ऐसी खुली, लेकिन अगर मैं इसका साइज छोटा करूँगा तो आपको पता चलेगा कि मोबाइल पे WAP Institute का वेबसाइट ऐसा कुछ दिखेगा। तो ये जो फंक्शनैलिटी आप देख रहे हो वेबसाइट का आकृति बदलने वाला, इसे कहा जाता है responsive वेबसाइट। ओके, जरा इस टैब पे वापस आ जाइए v five get bootstrap dot com पे। यहाँ से bootstrap 5 के लेटेस्ट सोर्स कोड को आप डाउनलोड कर पाओगे। ये देखिए डाउनलोड का बटन दिखा, आप इस पर क्लिक करो और फिर आप यहाँ पे क्लिक करो। जनरली ऐसा कहा जाता है bootstrap H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट का फ्रेमवर्क है। फ्रेमवर्क उसे कहा जाता है जो किसी लैंग्वेज के काम को आसान करता हो। जैसे bootstrap को बनाया गया है H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट से, तो इसका मतलब ये हो गया कि H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट के माध्यम से आप जो भी काम करते होंगे उन चीज़ों को आप और आसानी से बना सको, इसके लिए bootstrap लैंग्वेज को डिस्कवर किया गया है। इसीलिए bootstrap को कहा जाता है कि bootstrap H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट का फ्रेमवर्क है। वैसे अगर आपको फ्रेमवर्क के बारे में सही से जानना है तो ये वीडियो देखिए। इससे पहले की जो वीडियो है जिसका नाम है फ्रेमवर्क वर्सेस लाइब्रेरी, ये वीडियो को देखिए तो आपको समझ में आएगा कि फ्रेमवर्क और लाइब्रेरी में क्या अंतर होता है। जब भी कोई फ्रेमवर्क हम पढ़ते हैं सबसे पहले फ्रेमवर्क से रिलेटेड कुछ फाइल्स को डाउनलोड करते हैं, तभी हम उस फ्रेमवर्क में काम कर पाते हैं। जैसे bootstrap अगर H T M L, C S S, JavaScript का फ्रेमवर्क है तो सबसे पहले हमें वो फाइल डाउनलोड करना पड़ेगा जिसके माध्यम से हम bootstrap में कोड कर सकते हैं। सो उसी फाइल को अभी मैंने यहाँ से डाउनलोड किया है। डाउनलोड करने के बाद ये फाइल मेरे डेस्कटॉप पे गया होगा। ये देखिए bootstrap 5 के नाम से एक फ़ोल्डर मिला। इसके अंदर से दो फाइल की आपको आवश्यकता होगी। पहले सी एस एस में जाइए और ध्यान से देखिए ये रहा bootstrap, इस फाइल को पहचान लीजिए और इसे बाहर कर लीजिए यहाँ पे। फिर बैक जाइए यहाँ से और जे एस फोल्डर में जाकर bootstrap डॉट जे एस नाम का जो फाइल हो उसको बाहर निकालिए। बस इतना ही दो फाइल आपको निकालना था। जब ये फाइल आप बाहर निकालोगे फोल्डर से तो किसी भी सेफ लोकेशन पे आप एक फोल्डर क्रिएट कर लो।
जैसे मैंने डेस्कटॉप पे एक फ़ोल्डर क्रिएट कर लिया प्रोजेक्ट के नाम से। अब इस प्रोजेक्ट वाले फोल्डर को ओपन कीजिए और इसके अंदर दो फोल्डर और क्रिएट कर लीजिए। राइट क्लिक करके न्यू में जाएंगे और फोल्डर को चूज़ करेंगे। पहला फोल्डर जेएस के नाम से क्रिएट कीजिए और दूसरा फोल्डर सीएसएस के नाम से क्रिएट कर लीजिए। ऐसा हमने इसलिए किया है ताकि हम bootstrap डॉट जे एस वाले फाइल को जेएस के अंदर रख सके। देखिए मैं यहाँ से कंट्रोल एक्स बटन प्रेस करके कट करता हूँ और जेएस फोल्डर के अंदर इसे पेस्ट कर लेता हूँ। फिर यहाँ से बैक जाइए और ये देखिए bootstrap डॉट सी एस एस को कंट्रोल एक्स से कट कर लेता हूँ और यहाँ पे रखता हूँ। बस इतना ही प्रिपरेशन करना था आपको bootstrap में कोडिंग करने के लिए। चलिए आप अपना फ्रेश या जो भी आपका फेवरेट टेक्स्ट एडिटर है उसे आप ओपन कर लो। मैंने सबलाइम को ओपन किया, जो फोल्डर हो आपका प्रोजेक्ट के नाम का उसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर दीजिए। सबसे पहले एक H T M L file create कर लीजिए इस प्रोजेक्ट फोल्डर के अंदर। इस पर राइट क्लिक कीजिए और न्यू फाइल को सेलेक्ट कीजिए। पहले मैं इसे सेव ही कर लेता हूँ, उसके बाद मैं इसके अंदर कोड करूँगा। मैंने index dot H T M L के नाम से सेव किया। ज़रा देखिए यहाँ पे सबसे पहले आपको एच टी एम एल का डॉक्यूमेंट स्ट्रक्चर ऐसे राइट कर लेना है। अब इन दोनों फाइल का लाभ आप index dot H T M L में उठा सको, इसके लिए दोनों फाइल को लिंक कीजिए। सबसे पहले सी एस एस वाले फाइल को लिंक करेंगे। लिंक टैग को ऐसे शुरू करके बंद कर लीजिए। रिलेशनशिप का वैल्यू ऐसे डिफाइन कर दीजिए स्टाइल सेट। उसके बाद एच रेफ में डिफाइन कर दीजिए कि आपका सी एस एस वाला फाइल कहाँ पे है। देखिए सी एस एस फोल्डर के अंदर है bootstrap डॉट सी एस एस के नाम से। यहाँ पे ऐसे डिफाइन कर दीजिए bootstrap डॉट सी एस एस। अब जे एस वाले पेज को लिंक कीजिए ज़रा। तो जावास्क्रिप्ट के फाइल को लिंक करने के लिए स्क्रिप्ट टैग को शुरू करके बंद करते हैं और फिर एस आर सी के वैल्यू में हम पाथ डिफाइन करते हैं। सो हमारा जो bootstrap डॉट जे एस फाइल है वो कौन से फोल्डर के अंदर है, जे एस फोल्डर के अंदर। तो यहाँ पे हम डिफाइन करेंगे J slash bootstrap dot J S. तो फाइल डाउनलोड करने के बाद जब तक आप अपने index dot H T M L में फ़ाइल को लिंक नहीं करोगे तब तक आप उसका लाभ नहीं उठा पाओगे। अब इसके बाद बॉडी में कोडिंग करना शुरू करेंगे। Bootstrap जो है वो हर काम के लिए आपको अलग-अलग क्लास का वैल्यू प्रोवाइड करता है। जैसे एक वेबसाइट में यूज होने वाला जितना भी चीज़ है, जैसे कि एनिमेशन, साथ ही साथ वेबसाइट का जो मेन्यू बार होता है वो, उसके साथ साथ वेबसाइट में जो बटन्स आप देखते हो वो, जो टेबल लिस्ट आप देखते हो वो, यानी कि जिस चीज़ को आप custom H T M L C S S के माध्यम से बहुत सारी कोडिंग राइट करके बनाते हो वो सारी चीज़ें आप bootstrap से ईजिली कर पाओगे। आपके कोडिंग की संख्या बहुत कम हो जाएंगी। चलिए सबसे पहले बटन बनाना सीखते हैं कि bootstrap के माध्यम से आप बटन कैसे बनाओगे। जो भी काम आप मार्कअप का करते हो एच टी एम एल से वो वैसे ही होगा, बस उसे डिज़ाइन करने का काम या कंट्रोल करने का काम bootstrap करेगा। अब जैसे देखिए मैं यहाँ पे टेस्टिंग करने के लिए राइट कर देता हूँ इस तरह से टेस्टिंग। जनरली अगर अभी हम इसे रन करेंगे तो ये कुछ ऐसा दिखाई दिया, देखिए बड़ा ही कॉमन है।
पहला तरीका क्या है इसको डिज़ाइन करने का, हम सी एस एस अप्लाई करें, और दूसरा तरीका हम bootstrap यहाँ पे यूज करें तो इसका मतलब bootstrap बटन को डिज़ाइन करने के लिए हमें क्लास का वैल्यू देता होगा। ज़रा देखिए कैसे क्लास के वैल्यू को यूज करेंगे। बटन में ही क्लास एट्रीब्यूट का इस्तेमाल करेंगे और, और फिर आपको याद होना चाहिए कि बटन के लिए कौन सा क्लास वैल्यू इस्तेमाल होगा। जैसे bootstrap आपको बटन के लिए बी टी एन नाम का क्लास वैल्यू प्रोवाइड करता है। सो आप बी टी एन क्लास वैल्यू को ऐड करो और फिर यहाँ से टेस्ट करके देखो। ज़रा गौर से देखिए, यहाँ पे जो डिफ़ॉल्ट डिज़ाइन था वो रिमूव हो गया। अब हमें डिसाइड करना है कि इस बटन का कलर कैसा होगा। तो जो bootstrap है वो बाय डिफ़ॉल्ट आपको कई प्रकार के कलर्स को प्रोवाइड करता है। जैसे अगर आप B T N hyphen primary class value इस्तेमाल करोगे तो ध्यान से देखिए बटन का कलर कुछ ऐसा दिखेगा। तो bootstrap पूरा क्लास के वैल्यू पे ही डिपेंडेंट है। बटन बनाने के लिए अलग क्लास, यानी कि बटन को डिज़ाइन करने के लिए अलग क्लास, वेबसाइट में एनिमेशन बनाने के लिए अलग क्लास, वेबसाइट का मेन्यू बनाना है तो अलग क्लास। तो जिस तरह से आप एच टी एम एल को सीखने के लिए टैग और एट्रीब्यूट को सीखते हो, वैसे ही bootstrap अगर आपको सीखना है तो सिंपली क्लास के वैल्यू को याद करना होगा, ऑटोमेटिक आपको bootstrap याद हो जाएगा। वैसे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अगर आप अभी जाते हो तो आपको नोट्स मिलेगा bootstrap 5 का, आप वहां से डाउनलोड कर लीजिए, बहुत फ़ायदा होगा आपको उससे। अब जैसे एक कलर के लिए मैंने ये क्लास वैल्यू इस्तेमाल किया, और भी कई सारे क्लासेज वैल्यू है जो बटन में अलग अलग प्रकार के कलर को करेगा। पहला तो प्राइमरी आप जान गए, दूसरा है डेंजर। अगर आप डेंजर का इस्तेमाल करोगे तो देखिए ऐसा दिखेगा। तीसरा है आपका वार्निंग, अगर आप इसका इस्तेमाल करोगे तो देखिए बटन कुछ ऐसा दिखेगा। तो देख रहे हैं bootstrap बाय डिफ़ॉल्ट आपके बटन को डिज़ाइन कर दे रहा है, इसीलिए bootstrap को H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट का फ्रेमवर्क कहा जाता है। अगर आप bootstrap का इस्तेमाल नहीं करोगे तो आपको क्या करना होगा, सी एस एस के माध्यम से कस्टम पहले इसका बॉर्डर रिमूव करना होगा, फिर इसके अंदर कलर सेट करना होगा और फिर इसमें बॉर्डर रेडियस को पास करना होगा, तब कॉर्नर इसका गोल आपको दिखेगा। लेकिन bootstrap देखिए क्या किया, सिर्फ दो क्लास वैल्यू हमने ऐड किया और bootstrap के माध्यम से ये ऑटोमेटिक डेकोरेट हो गया। तो जब भी बटन बनाएंगे तो कलर करने से पहले बी टी एन क्लास वैल्यू ज़रूर ऐड करेंगे। ये इसलिए ऐड करते हैं ताकि बटन का डिफ़ॉल्ट डिज़ाइन रिमूव हो जाए। चलिए ज़रा अगले क्लास वैल्यू के बारे में जानते हैं जो बटन का और कलर चेंज कर सकता है, जैसे कि B T N hyphen link. Test कीजिए कैसा दिखता है, ये देखिए ऐसा दिखा। और भी ज़रा देखिए B T N hyphen dark, ऐसा करने से देखिए डार्क कलर में आपका बटन दिखेगा। अगर आपको लाइट कलर में बटन चाहिए तो बी टी एन हाइफन लाइट ये क्लास वैल्यू ऐड करेंगे तो लाइट कलर में आ जाएगा।
तो अब तो लॉजिक समझ में आ गया होगा bootstrap का। कोई भी काम करेंगे तो बस हमें क्लास याद होना चाहिए, ऑटोमेटिक वो चीज़ परफॉर्म हो जाएगा। तो अभी कुछ देर और बेसिक्स को कवर करेंगे, उसके बाद प्रोजेक्ट को शुरू करेंगे। बेसिक्स इसलिए कवर किया जा रहा है ताकि अगर आपको bootstrap नहीं आता है पहले से तो आप सीख जाओ थोड़ा बहुत, फिर हम प्रोजेक्ट करेंगे तो सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। ज़रा मैं इसका कलर चेंज करता हूँ क्योंकि मुझे जो टेस्टिंग करना है वो कलर चेंज करने के बाद सही से पता चलेगा। चलिए मार्जिन और पैडिंग से रिलेटेड कुछ क्लास वैल्यू को जानते हैं। ये तो आप जानते हो कि सीएसएस में मार्जिन नाम का प्रॉपर्टी है। अगर आप 20 पिक्सल मार्जिन दोगे तो क्या होगा, आपका जो बटन है वो चारों दिशा से 20 पिक्सल मूव हो जाएगा। Bootstrap आपको मार्जिन के लिए एम क्लास वैल्यू देता है और पैडिंग के लिए पी क्लास वैल्यू। देखिए मार्जिन का जो वैल्यू है वो वन से लेकर सॉरी जीरो से लेकर फाइव तक आप डिफाइन कर सकते हो, जैसे कि M zero, M one, M four, M five, सबका अलग अलग वैल्यू होता है। अगर आप एम फोर देंगे तो फोर पिक्सल मार्जिन चारों दिशा से आएगा। अगर आप मार्जिन टू देते हो तो एट पिक्सल मार्जिन चारों दिशा से। अगर आप मार्जिन थ्री देते हो तो सिक्सटीन पिक्सल मार्जिन आएगा। अगर आप मार्जिन फोर देते हो तो थर्टी टू पिक्सल मार्जिन आएगा। और अगर आप मार्जिन फाइव देते हो तो चारों दिशा से फोर्टी एट पिक्सल मार्जिन आपको मिल जाएगा। तो ये सब चीज़ बड़ा ही आसानी से आप bootstrap में कर सकते हो। देखिए कैसे अप्लाई करेंगे। जैसे बटन में हमें मार्जिन पास करना है तो क्लास वैल्यू एक से ज़्यादा दे सकते हैं। पहला हमने ये दिया, दूसरा हमने ये दिया, तीसरा हम डिफाइन कर देते हैं एम हाइफन फाइव। इसका मतलब हो गया मार्जिन फोर्टी एट पिक्सल चारों दिशा से। जरा रन करके टेस्ट कीजिए कैसा दिखता है। देखिए चारों दिशा से मूव हो गया। तो सबसे हाईएस्ट मार्जिन आप bootstrap के माध्यम से फाइव ही दे सकते हो। थोड़ा कम करना है तो थ्री डिफाइन कर दीजिए तो चारों दिशा से थ्री के अनुसार मार्जिन आपका चला जाएगा। तो जिस तरह से मार्जिन हमने डिफाइन किया वैसे ही पैडिंग भी डिफाइन कर सकते हैं। तो यहाँ हर क्लास वैल्यू अपना अपना काम करेगा। जैसे B T N default design को हटा देगा, B T N primary button को कलर कर देगा, एम थ्री बटन में मार्जिन दे देगा। उसी तरह से अगर आपको पैडिंग देना है तो आप इस तरह से डिफाइन कर दो पैडिंग थ्री, रन करके टेस्ट कीजिए। देखिए ऐसा पैडिंग आ गया इसमें। तो ये जो वैल्यू आप देख रहे हो मार्जिन और पैडिंग में, ये जीरो से लेकर फाइव आप दे सकते हो। सपोज कीजिए अगर किसी का डिफ़ॉल्ट मार्जिन या पैडिंग रिमूव करना है तो ऐसे डिफाइन करेंगे एम जीरो और यहाँ डिफाइन करेंगे पी जीरो, तो डिफ़ॉल्ट पैडिंग मार्जिन अगर इसमें होगा तो ऐसा करने से रिमूव हो जाएगा। ओके, सिर्फ वीडियो आप देख रहे हो, लाइक नहीं कर रहे हो वीडियो को, ना ही चैनल सब्सक्राइब कर रहे हैं आप और ना ही बेल आइकन को हिट कर रहे हैं। एटलीस्ट इतना काम तो आप कर दो ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ का लाभ मिल सके। सो चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें। तो चारों दिशा से मार्जिन देने के लिए एम और चारों दिशा से पैडिंग देने के लिए पी। लेकिन सपोज कीजिए अगर आपको सिर्फ मार्जिन टॉप देना है तो क्या डिफाइन करेंगे, आप ऐसे डिफाइन करोगे एम टी, उसके बाद जीरो से लेकर फाइव आप यहाँ डिफाइन करो।
ठीक उसी प्रकार से मार्जिन बॉटम देना है तो एम बी जीरो से लेकर फाइव तक यहाँ डिफाइन कीजिए। एम एल देंगे तो इसका मतलब हो गया मार्जिन लेफ्ट, और अगर एम आर देते हैं तो इसका मतलब हो गया मार्जिन राइट। ओके, तो देखिए मार्जिन से रिलेटेड आपने कितना क्लास वैल्यू पढ़ा, पाँच। एम लिखेंगे तो चारों दिशा का मार्जिन। सेम उसी प्रकार से पी के लिए भी है, चारों दिशा से अगर पैडिंग देना है तो पी हाइफन जीरो से लेकर फाइव के बीच में कोई भी वैल्यू दीजिए। अगर आपको सिर्फ पैडिंग टॉप देना है तो आप डिफाइन कर दो पी टी जीरो या जो भी देना चाहते हो, जीरो की जगह पे आप वो डिफाइन कीजिए। उसी तरह से पैडिंग बॉटम देना है तो आप ऐसे डिफाइन करो, पैडिंग लेफ्ट के लिए आप ऐसे डिफाइन करो और पैडिंग राइट के लिए आप ऐसे डिफाइन करो। बस याद रखना है जो जीरो है वो जीरो से लेकर पाँच तक आप राइट कर सकते हो। मार्जिन और पैडिंग में दो और होता है, अगर आपको मार्जिन लेफ्ट राइट दोनों एक बार में देना है तो आप एम एक्स का इस्तेमाल करो, अगर मार्जिन टॉप बॉटम दोनों एक साथ देना है तो आप एम वाई का इस्तेमाल करो। सेम उसी प्रकार से अगर आपको पैडिंग लेफ्ट और राइट देना है तो आप पी एक्स का इस्तेमाल करो, अगर पैडिंग आपको टॉप और बॉटम देना है तो आप पी वाई का इस्तेमाल करो। ओके, तो मार्जिन और पैडिंग से रिलेटेड जनरली इतना सारा क्लास हो गया। ये सब आपके नोट्स में दिखेगा, आप एक बार नोट्स को पढ़ो, सब समझ में आ जाएगा। बहुत इजी तरीके से नोट्स को प्रिपेयर किया गया है। अब जरा bootstrap कंटेनर्स के बारे में पढ़िए। जनरली वेबसाइट का विड्थ डिफाइन करने के लिए कंटेनर्स का इस्तेमाल करते हैं। जैसे ये WAP Institute का ऑफिशियल वेबसाइट है, आप देखो इसका जो विड्थ है वो हंड्रेड परसेंट है। वैसे ही आप यूट्यूब पे अगर आओगे तो यहाँ से लेकर यहाँ तक देखिए इसका विड्थ हंड्रेड परसेंट से कम है। तो जब भी bootstrap में हम वेबसाइट बनाएंगे सबसे पहले डिसीजन लेंगे कि वेबसाइट का विड्थ फुल होगा यानी कि हंड्रेड परसेंट होगा या हंड्रेड परसेंट से कम कुछ ऐसा होगा। तो ज़रा देखिए वेबसाइट का विड्थ डिफाइन करने के लिए bootstrap में एक डिव एलिमेंट को क्रिएट करते हैं और फिर इसी डिव एलिमेंट में हम क्लास का वैल्यू डिफाइन कर देते हैं कंटेनर या कंटेनर फ्लूइड। देखिए जैसे मैंने कंटेनर दिया तो इसका जो विड्थ होगा वो 80 या 70 परसेंट के आसपास होगा। इस कंटेनर के अंदर आप कुछ राइट करोगे तो ही इसका फ़र्क देखने को आपको मिलेगा। जैसे मैंने यहाँ पे राइट कर दिया हेलो वेब, ज़रा टेस्ट कीजिए कैसा दिखता है। देखिए ऐसा दिखाई दिया, लेकिन डब्बा का कितना चौड़ाई है वो पता नहीं चला आपको। तो उसके लिए आप एक काम कर सकते हो, आप इस डब्बा को कलर कर सकते हो। तो याद होगा आपको बटन को कलर करने के लिए हमने बी टी एन और उसके बाद प्राइमरी वगैरह ऐड किया था, लेकिन बटन कलर करना है तब हम बी टी एन प्राइमरी ऐसे देंगे। लेकिन बटन के अलावा जैसे कि डिव का बैकग्राउंड कलर चेंज करना है तो हम कलर का नाम वही रखेंगे, बस बटन की जगह राइट कर देंगे बीजी। इसका मतलब हो गया बैकग्राउंड कलर प्राइमरी। रन करके ज़रा टेस्टिंग कीजिए। आप ध्यान से देखो इसका जो विड्थ है वो 80 या 70 परसेंट के आसपास है, क्योंकि हमने क्लास वैल्यू क्या दिया कंटेनर। अगर हम कंटेनर हाइफन फ्लूइड यहाँ पे डिफाइन कर दे तो इस कंटेनर का जो विड्थ होगा वो 100 परसेंट के आसपास ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो जब भी हम वेबसाइट बनाएंगे सबसे पहले ये डिसीजन लेंगे कि वेबसाइट का जो विड्थ होगा वो क्या होगा, कंटेनर फ्लूइड होगा या कंटेनर होगा। तो मैं चाहता हूँ वेबसाइट का विड्थ फुल हो, इसलिए मैंने कंटेनर फ्लूइड डिफाइन किया। तो bootstrap 4 में कंटेनर के लिए सिर्फ दो ही क्लास वैल्यू था, कंटेनर और कंटेनर फ्लूइड। लेकिन bootstrap 5 के अनुसार इसमें और भी क्लासेज वैल्यू को ऐड किया गया है कंटेनर के लिए। देखिए ज़रा, container S M, container M D, container L G, container X L और कंटेनर एक्स एक्स एल। इसका मतलब क्या हुआ ज़रा इसको समझिए। अगर आप कंटेनर एस एम डिफाइन करते हो यहाँ पे, तो जैसे ही स्क्रीन साइज 576 पिक्सल से नीचे जाएगा ऑटोमेटिक इसका विड्थ 100% हो जाएगा। अगर एम डी का इस्तेमाल करेंगे तो सात सौ अड़सठ पिक्सल से नीचे जाते ही इसका विड्थ 100% हो जाएगा। एल जी का इस्तेमाल करेंगे तो नौ सौ बिरानवे पिक्सल से नीचे जाते ही इसका विड्थ 100% हो जाएगा। ज़रा इसके प्रैक्टिकल देखते हैं, सब कुछ समझ में आ जाएगा आपको। एक चीज़ ज़रा ध्यान दीजिए, जब भी हम कोई भी responsive चीज़ पे काम करते हैं, चाहे हम सी एस एस के माध्यम से कस्टम responsive करें या bootstrap के माध्यम से responsive करें, तो मेटा का व्यू पोर्ट डिफाइन करना बड़ा ही कंपलसरी है, क्योंकि इसी के कारण डिवाइस के अनुसार आपका जो वेबसाइट होता है वो स्केल होता है, यानी कि मोबाइल का विड्थ कम है, computer का विड्थ ज़्यादा है, तो इसी मेटा के कारण आपके वेबसाइट का जो विड्थ होगा वो मोबाइल पे जाते ही स्केल हो जाएगा मोबाइल के अनुसार, और टैबलेट पे जाते ही स्केल हो जाएगा टैबलेट के अनुसार, और computer पे जाते ही स्केल हो जाएगा computer के अनुसार। ओके, तो ये देना ज़रूरी है। ज़रा इस कोडिंग को सही से समझ लीजिए। यहाँ देखिए मेटा में नेम का वैल्यू डिफाइंड है व्यू पोर्ट। व्यू पोर्ट का मतलब होता है किसी भी चीज़ को आकृति के अनुसार दर्शाना, इसलिए हम मेटा में नेम का वैल्यू डिफाइन करेंगे व्यू पोर्ट, क्योंकि आकृति को यानी कि वो जैसा दिख रहा है उसे कंट्रोल करने का काम ये मेटा करेगा, इसलिए नेम का वैल्यू डिफाइंड है व्यू पोर्ट। अब जो कंट्रोल होगा वो किसके अनुसार होगा, विड्थ के अनुसार या हाइट के अनुसार। वही चीज़ यहाँ पे कंटेंट में डिफाइंड है। कंटेंट में डिफाइंड है विड्थ इक्वल्स डिवाइस विड्थ। इसका मतलब अगर वेबसाइट मोबाइल पे खुलेगा तो मोबाइल का जितना विड्थ होगा उस हिसाब से वेबसाइट का विड्थ कन्वर्ट हो जाएगा। अगर टैबलेट पे खुलेगा तो टैबलेट का जितना विड्थ होगा उस हिसाब से वेबसाइट का विड्थ कन्वर्ट हो जाएगा। इनिशियल स्केल 1 इसलिए डिफाइन करते हैं ताकि हम टैबलेट या मोबाइल पे अगर हम जूम करते हैं वेबसाइट को इस तरह से पिंच के माध्यम से, तो वेबसाइट इधर उधर ना बिखरे, उसके लिए इनिशियल स्केल में वैल्यू डिफाइन कर देते हैं 2। तो जनरली ये टच responsive को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल होता है। तो bootstrap की कोडिंग शुरुआत करने से पहले ये ज़रूर ऐड कर लेंगे। मैंने ये पहले ही ऐड कर लिया था लेकिन शायद मैं भूल गया था आपको बताना, इसलिए अभी बता रहा हूँ। चलिए ज़रा इसकी प्रैक्टिस करते हैं S M M T L G का। तो कंटेनर फ्लूइड डिफाइंड है, मैं यहाँ डिफाइन कर देता हूँ कंटेनर हाइफन एस एम।
और रन करने पे देखिए जितना कंटेनर का विड्थ होना चाहिए उतना दिखा, लेकिन अगर मैं यहाँ पे राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट में जाऊँ और ये देख रहे हैं ये टेस्टिंग टूल है रिस्पॉन्सिव का, पाँच सौ छिहत्तर पिक्सल से नीचे का जो स्क्रीन होता है वो आपका मोबाइल होता है और सात सौ अड़सठ पिक्सल से लेकर पाँच सौ छिहत्तर पिक्सल के बीच का जो स्क्रीन होता है वो टैबलेट होता है। तो ध्यान से देखिए, अगर मैं यहाँ पे डिफाइन करूँ 576 पिक्सल तो देखिए अभी भी इसका जो विड्थ है वो 70 या 80 परसेंट के आसपास है, लेकिन जैसे ही पाँच सौ छिहत्तर पिक्सल से कम करूँगा ऑटोमेटिक इसका विड्थ देखिए हंड्रेड परसेंट हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप कंटेनर एसएम का इस्तेमाल करोगे तो बड़े स्क्रीन पे उसका जो डिफ़ॉल्ट विड्थ है उतना ही रहेगा, लेकिन जैसे ही मोबाइल पे जाएगा ऑटोमेटिक उसका विड्थ हंड्रेड परसेंट में कन्वर्ट हो जाएगा। सेम उसी प्रकार से अगर हम एमडी का इस्तेमाल करें तो टैबलेट से नीचे का डिवाइस जो भी होगा, जैसे कि टैबलेट और मोबाइल पे जाते ही ऑटोमेटिक आपके कंटेनर का विड्थ हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। जैसे यहाँ देखिए मैंने डिफाइन कर दिया कंटेनर हाइफन एम डी, ज़रा टेस्टिंग करता हूँ यहाँ पे। देखिए टैबलेट का जो साइज़ होता है वो सात सौ अड़सठ पिक्सल्स के आसपास होता है, तो यहाँ देखिए सात सौ अड़सठ पिक्सल पे थोड़ा सा विड्थ कम है, लेकिन जैसे ही सात सौ अड़सठ पिक्सल से नीचे जाएगा ऑटोमेटिक इसका जो विड्थ होगा वो हंड्रेड परसेंट में कन्वर्ट हो जाएगा। सेम उसी प्रकार से अगला देख लीजिए क्या है एलजी। अगर एलजी इस्तेमाल करेंगे तो नौ सौ बिरानवे पिक्सल से नीचे के स्क्रीन पे हंड्रेड परसेंट विड्थ होगा। अगर एक्सेल इस्तेमाल करेंगे तो 1200 पिक्सल से नीचे के स्क्रीन पे 100 परसेंट इसका विड्थ होगा। अगर एक्स एक्सएल इस्तेमाल करेंगे तो 1400 पिक्सल से नीचे के स्क्रीन पे कंटेनर का विड्थ 100 परसेंट होगा। तो ये नया चीज़ आपको मिला है bootstrap 5 में। मैं इन सभी चीज़ों को मिटाकर कंटेनर फ्लूड कर देता हूँ। अगर आप कंटेनर फ्लूड रखोगे तो चाहे कोई भी डिवाइस हो, मोबाइल, टैबलेट, कंप्यूटर, हर जगह इसका जो विड्थ होगा वो हंड्रेड परसेंट होगा। मैं कलर चेंज कर देता हूँ। अब हम प्रोजेक्ट पे काम करेंगे। बेसिक्स आपका क्लियर हो गया। सो मैंने बीजी लाइट कलर डिफाइन कर दिया ताकि इसमें लाइट ग्रे कलर आ जाए। मैं रन करके टेस्ट करता हूँ। ध्यान से देखिए लाइट ग्रे कलर आ गया यहाँ पे। तो ऐसा नहीं कि bootstrap में आप red colour, blue colour, green colour ऐसे डिफाइन कर सकते हो। bootstrap bootstrap आपको कुछ प्री डिफाइंड कलर्स का ही वैल्यू देता है, जैसे कि BG light, BG dark, BG primary, BG success, BG warning, BG danger, इस तरह से ये सारा कुछ आपको नोट्स में मिल जाएगा। बस डिस्क्रिप्शन में जाकर आप नोट्स को डाउनलोड कर लो। वैसे आप अभी तक हमारे ऑनलाइन सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग कोर्स के बारे में जानते हो या नहीं, इसमें आपको सॉफ्टवेयर वेबसाइट एप्लीकेशन को स्टेप बाय स्टेप बनाना सिखाया जाता है, यानी कि डेवलप करना सिखाया जाता है। हमारे पास स्पेशल फैकल्टी होते हैं आपकी हेल्प के लिए। अगर आपको पढ़ने में दिक्कत आएंगी तो टीचर्स हेल्प करेंगे। डेफिनेटली वेबसाइट पे विजिट करके एक बार ऑनलाइन क्लासेस के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन को प्राप्त कीजिए। हमें कॉल ज़रूर कीजिए। ओके, अब ज़रा यहाँ पे देखिए, ये जो वेबसाइट आप देख रहे हो इसी को हम प्रोजेक्ट के रूप में पूरे bootstrap 5 से बनाने वाले हैं। कंप्लीट responsive website है। जैसे अगर आप स्क्रीन साइज छोटा करोगे तो ऑटोमेटिक ये अपने आकृति में बदलाव करेगा। देखिए मेन्यू इस तरह से छुप गया। तो ये पूरी वेबसाइट को हम अभी बनाएंगे। सबसे पहले तो इसको बनाएंगे मेन्यू को। तो ध्यान से देखें, मेन्यू जो है वो फुल विड्थ में नहीं है। जैसे अगर फुल विड्थ में होता तो लैंड किट यहाँ दिखता और लैंडिंग पेजेज अकाउंट डॉक्यूमेंटेशन यहाँ दिखता। यानी कि ये जो मेन्यू है इसे हम कंटेनर वाले डब्बे के अंदर बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पे मैं ऐसे कंटेनर नाम का डब्बा क्रिएट कर लेता हूँ। कलर इसमें नहीं देता हूँ, कलर मैं मेन्यू में दे दूँगा। यहाँ से इसको रिमूव कर दीजिए। वेबसाइट का मेन्यू बनाने के लिए सबसे पहले HTML के शब्द में डॉक्यूमेंटेशन प्रिपेयर कीजिए। कभी भी वेबसाइट का मेन्यू बनेगा तो नैव टैग के अंदर ही बनेगा, इसलिए नैव टैग को शुरू करके आप ऐसे बंद कर लो। नैव के अंदर सबसे पहले हम ब्रांड नेम को या ब्रांड के लोगों को प्रेजेंट करेंगे। सो ज़रा ध्यान से देखिए, यहाँ पे प्रोजेक्ट फोल्डर के अंदर इमेजेस नाम का फोल्डर है और इसके अंदर मैंने एक इमेज को रखा है इस तरह से। आप इस तरह का इमेज गूगल से डाउनलोड कर सकते हो, बस आपको गूगल में जाकर सर्च करना है इस तरह से लोगो PNG, ऐसा इमेज आपको दिख जाएगा। आप इसको डाउनलोड कर लो। डाउनलोड करने के बाद ये जो नैव टैग है इसके अंदर एंकर टैग को शुरू करके ऐसे बंद करेंगे। जब भी आपको ब्रांड नेम के लिए एंकर टैग क्रिएट करना हो, एंकर टैग में आप क्लास का वैल्यू डिफाइन करेंगे नैव बार हाइफन ब्रांड। ऐसा करने से एंकर टैग के अंदर जो भी आप सेट करोगे वो ब्रांड की तरह अच्छी तरह से डेकोरेट हो जाएगा। सो मैंने IMG शुरू करके ऐसे बंद किया। जो इमेज है मेरे पास वो इमेजेस फोल्डर के अंदर है और उसका नाम डिफाइंड है लोगो डॉट PNG। ज़रूरत के अनुसार आप इसका विड्थ डिफाइन कर दो। जैसे मैंने 50 विड्थ डिफाइन कर दिया, हाइट नहीं देता हूँ, अगर सिर्फ विड्थ देकर छोड़ देंगे तो हाइट ऑटोमेटिक अरेंज हो जाएगा। जब भी आप IMG tag का इस्तेमाल करो ऑल्ट एट्रीब्यूट का कुछ वैल्यू जरूर डिफाइन कीजिए। जैसे मैंने यहाँ पे डिफाइन कर दिया ब्रांड लोगो। अल्ट इसलिए देते हैं ताकि किसी कारणवश इमेज लोड नहीं होता है तो उस केस में अल्ट में डिफाइन किया गया नाम दिख जाएगा। रन करके टेस्टिंग करते हैं कैसा दिखता है। जरा देखिए कुछ ऐसा दिखाई दिया। इसके अंदर ब्रांड के नेम को भी राइट कर दीजिए। सो ब्रांड के नेम को राइट करने के लिए आप यहाँ पे ऐसे डिफाइन कर दो। मैं इस तरह से डिफाइन कर देता हूँ बर्गर किंग। और देखिए ज़रा इस पे क्लिक करने के बाद यानी कि IMG और ब्रांड नेम पे क्लिक करने के बाद क्या खुलेगा वो डिफाइन करने के लिए एंकर टैग में href एट्रीब्यूट का इस्तेमाल करेंगे। हमें अभी डिफाइन नहीं करना है कि क्या खुलना चाहिए, इसलिए हैश डिफाइन कर देंगे। इसका मतलब क्लिक करने के बाद कुछ भी नहीं खुलेगा। तो एंकर टैग कभी भी बिना href का नहीं बनाते, इसलिए मैंने यहाँ पे href एट्रीब्यूट का इस्तेमाल करके हैश लिंक को डिफाइन किया। रन करके टेस्ट कीजिए, देखिए कुछ ऐसा दिखाई दिया।
चलिए ज़रा आगे के मेन्यू को बनाते हैं। सो नैव टैग के अंदर जहाँ पे एंकर टैग आपका ख़त्म हो जाए, इसके ठीक बाद आप एक डिव एलिमेंट को शुरू करके ऐसे बंद करेंगे और फिर इसके अंदर एंकर टैग से उन सारे एलिमेंट्स को लिंक कर दीजिए जो मेन्यू के रूप में आप डिस्प्ले करना चाहते हो। जैसे मैं मेन्यू के रूप में होम को डिस्प्ले करना चाहता हूँ, सो एंकर टैग में एचरेफ का वैल्यू आप डिफाइन कर दो हैश, क्योंकि अभी हमें नहीं डिफाइन करना है कि इस पर क्लिक करने के बाद क्या खुलेगा, इसलिए मैंने हैश का सिंबल दिया। आप इसमें क्लास का वैल्यू डिफाइन करोगे नैव हाइफन लिंक, ऐसा इसलिए करते हैं ताकि वो डेकोरेट हो जाए। अब इसके बाद जितना भी मेन्यू आपको बनाना है उतना टाइम्स कॉपी पेस्ट कर दीजिए। जैसे मैंने इमेजेस के नाम से अगला मेन्यू क्रिएट किया, अगला मेन्यू क्रिएट कर लेता हूँ वीडियोज़ के नाम से, फिर अगला मेन्यू क्रिएट कर लेता हूँ यहाँ पे अबाउट अस के नाम से, और फिर अगला मेन्यू यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ कॉन्टैक्ट अस के नाम से। ज़रा रन करके एक बार टेस्ट कीजिए कैसा दिखता है। गौर से देखिए, बाय डिफ़ॉल्ट ऐसा दिखा। अब ज़रा bootstrap के क्लासेस को ऐड करते हो ऑटोमेटिक ये सही से डेकोरेट हो जाएगा। सबसे पहले जो मेन डिव है उसमें क्लास का वैल्यू आप ऐड कर दो नैव बार हाइफन नैव। अब देखिए ऐसा करने से क्या होगा, रन करते ही देखिए ऐसे कन्वर्ट हो गया। अब चलिए ये जो एंकर टैग है, सारे एंकर टैग में आप क्लास का वैल्यू डिफाइन कर दो कि नैव हाइफन लिंक। कॉपी कीजिए, सब में क्लास वैल्यू सेम होगा। ऐसा करने से सभी एंकर टैग का डिज़ाइन आपका चेंज हो जाएगा। तो बटन के लिए अलग क्लास वैल्यू, वेबसाइट के नैव के लिए अलग class value, background colour change करने के लिए अलग क्लास वैल्यू, यानी कि हर काम के लिए bootstrap आपको अलग अलग क्लास वैल्यू प्रोवाइड करता है। बस आप सिंपली उसका उपयोग करो, ऑटोमेटिक उसका फ़र्क देखने को मिलेगा आपको। मैंने रन करके इसकी टेस्टिंग किया, देखिए कुछ ऐसा दिखाई दिया। लेकिन ज़रा गौर से देखिए यहाँ पे ब्रांड नेम बाएं साइड है और जो मेन्यूज है आपका वो दाहिने साइड है। सो ऐसे कैसे कंट्रोल होगा? ये जो आपका नैव है इसी में क्लास का वैल्यू हम ऐड करेंगे। सबसे पहले क्लास का वैल्यू आप ऐड कर दो नैव बार, रन करके टेस्टिंग कीजिए, देखिएगा कैसे फ़र्क पता चलेगा आपको। देखिए अरेंज हो गया सही से। अब क्या डिफाइन करना है हमें, ये सारा एक लाइन में दिखना चाहिए। तो ऐसा करने के लिए नैव में ही अगला क्लास वैल्यू आप डिफाइन कर दो, नैव बार हाइफन एक्सपेंड। तो ऐसा करने से ध्यान से देखिए ये कुछ इस प्रकार का दिखेगा। देखिए एक लाइन में आ गया। यहाँ जितने भी मेन्यू आप देख रहे हो सबको एक ही बार में दाहिने साइड भेजना है। कैसे भेजेंगे? देखिए ये सारा का सारा मेन्यू डिव टैग के अंदर बंद है। आप इसी में क्लास का वैल्यू ऐड कर दो एम एल ऑटो, यानी कि मार्जिन लेफ्ट ऑटो। तो मार्जिन लेफ्ट ऑटो अगर हम पास करेंगे तो ऑटोमेटिक उतना मार्जिन अरेंज हो जाएगा जितना से ये राइट में जाना चाहिए। तो इस तरह से हमने मेन्यू को अरेंज किया। अब देखिए मेन्यू को कलर कैसे करेंगे। सबसे पहले ये जो नैव है आपका, इसी में क्लास का वैल्यू हम ऐड कर देंगे इस तरह से नैव बार हाइफन लाइट। ऐसा करने से इसका जो टेक्स्ट होगा वो लाइट में कन्वर्ट हो जाएगा, लेकिन इसका बैकग्राउंड कलर भी तो चेंज करना होगा। सो इसका बैकग्राउंड कलर चेंज करने के लिए बीजी हाइफन लाइट आप ऐसे डिफाइन कर दो तो बैकग्राउंड कलर चेंज हो जाएगा। रन करके टेस्ट कीजिए कैसा दिखता है। देखिए ऐसा दिखा। किसी और कलर में आपको चाहिए तो बीजी लाइट की जगह ऑलरेडी आपको बताया गया था प्राइमरी, डेंजर, सेकेंडरी, डार्क, ये सब इनमें से कोई भी वैल्यू आप राइट कर सकते हो या नोट्स में देखिए, नोट्स में डिफाइंड है, वहाँ से आप राइट कर सकते हो। सो मैं बीजी लाइट ही रहने देता हूँ ऐसे। अब सही दिख रहा है, ज़रा इसको अरेंज कीजिए। हमें इसमें शेडो देना चाहिए तो अच्छा दिखेगा। तो नैव बार में अगर आपको शेडो देना है तो इसमें आप अगला क्लास वैल्यू को ऐड कर सकते हो इस तरह से शैडो हाइफन एस एम। अगर शैडो एस एम ऐड करेंगे तो छोटा साइज़ का शैडो आएगा। जैसे देखिए मैंने रन किया, एकदम छोटा शैडो आया। बड़ा शैडो चाहिए आपको तो shadow hyphen L G class value add करेंगे। ज़रा देखिए ऐसा शैडो आया। अब ध्यान से देखिए जो नैव है उसके अंदर लेफ़्ट और राइट से बड़ा ही कंजेस्टेड है ये सारा मेन्यू, तो इसके लिए हम पैडिंग लेफ़्ट और राइट दे सकते हैं नैव में। तो देने के लिए यहाँ आ जाइए नैव के अंदर और पैडिंग लेफ़्ट राइट एक साथ देना है तो पी एक्स देंगे और ज़रूरत के अनुसार जीरो टू फाइव यहाँ पे आप डिफाइन कर दो। जैसे मैंने फोर डिफाइन कर दिया तो लेफ़्ट और राइट से पैडिंग चला जाएगा। रन करके टेस्ट कीजिए, देखिए चला गया लेफ़्ट और राइट से पैडिंग। एक और चीज़ पे फोकस कीजिए, इसका जो विड्थ है वो 70 या 80 परसेंट के आसपास है। आप चाहो तो इसका विड्थ फुल विड्थ में कन्वर्ट हो जाए तो कैसे करेंगे, ध्यान से देखिए। ये कंटेनर के अंदर बंद है इसीलिए इसका विड्थ 70 टू 80 परसेंट के आसपास है, लेकिन अगर कंटेनर फ्लूइड के अंदर बंद होगा तो अब देखिए ज़रा इसका जो विड्थ होगा वो 100 परसेंट के आसपास हो जाएगा। ज़रा इसका रिस्पॉन्सिव टेस्ट कीजिए, देखिए छोटा स्क्रीन करते ही बिखर गया सब कुछ। लेकिन यही अगर मैं WAP Institute की वेबसाइट को छोटे स्क्रीन पे ओपन करूँ तो देखिए यहाँ पे ऐसा सिंबल आया और मेन्यूज यहाँ पे कोलैप्स हो गए। तो ऐसी फंक्शनैलिटी आप कैसे दोगे, ज़रा उसको अचीव कीजिए। आज ये कोडिंग में ये जो आपका डिव एलिमेंट होगा जिसमें क्लास का value nav bar hyphen nav defined होगा, इसको आप एक डिव एलिमेंट के अंदर ऐसे बंद कर दो। ओके, अगर आप इसमें क्लास का वैल्यू डिफाइन कर देते हो कोलैप्स, तो ऐसा करने से बाय डिफ़ॉल्ट ये आपके computer पे हाइड हो जाएगा। देखिए मेन्यू हाइड हो गया, लेकिन मेन्यू computer पे हाइड नहीं होना चाहिए, ये मेन्यू मोबाइल पे हाइड होना चाहिए। सो इसमें एक और क्लास वैल्यू आप ऐड करो nav bar hyphen collapse. Okay, तो ऐसा करने से ये जो मेन्यू है वो डेस्कटॉप पे दिखेगा लेकिन मोबाइल पे जाते ही हाइड हो जाएगा। ज़रा टेस्टिंग कीजिए, डेस्कटॉप पे दिखा, मोबाइल पे ले जाते हैं। देखिए ज़रा मोबाइल पे हाइड हो जाना चाहिए था लेकिन हाइड नहीं हुआ। कुछ एरर हो सकता है, कुछ गलती हो गई होंगी जिसकी वजह से ये काम नहीं कर रहा है। मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। यहाँ देखिए नैव बार एक्सपेंड, ये जो हमने डिफाइन किया था यहाँ डिफाइन करना चाहिए था nav bar expand hyphen L G.
तो ऐसा करने से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। अब देखिए डेस्कटॉप पे दिखा, लेकिन मोबाइल पे जाते ही यानी कि मोबाइल स्क्रीन पे जाते ही ऑटोमेटिक मेन्यू हाइड हो गया। अब जैसे ही मोबाइल स्क्रीन पे जाएगा हम इस तरह का आइकन डिस्प्ले करेंगे। तो ऐसा आइकन कैसे डिस्प्ले करना है ज़रा उसको जानिए। ये जो आपका एंकर टैग है यानी कि नैव के अंदर, इस एंकर टैग के ठीक बाद एक बटन को ऐसे क्रिएट करेंगे। ज़रा इसमें आप क्लास वैल्यू डिफाइन कर दो नैव बार हाइफन टॉगलर। ऐसा करने से ये जो बटन होगा वो सिर्फ मोबाइल पे दिखेगा, डेस्कटॉप पे नहीं दिखेगा, क्योंकि हमें जो आइकन डिस्प्ले करना है मेन्यू को ओपन करने वाला वो कहाँ दिखाना है, मोबाइल पे। इसलिए हम ये जो बटन है इसमें क्लास का वैल्यू डिफाइन कर देंगे नैव बार हाइफन टॉगलर। जब भी बटन क्रिएट करेंगे bootstrap के शब्दों में टाइप का वैल्यू बटन ज़रूर डिफाइन करेंगे। नहीं भी डिफाइन करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ऐसा रूल है। अब यहाँ पे आपको डिफाइन करना है। अब यहाँ पे आपको एक एट्रीब्यूट सेट करना है डेटा टॉगल, और इसका वैल्यू आपको डिफाइन कर देना है कोलैप्स। इसका मतलब ये हो गया कि जब इस बटन पे क्लिक किया जाएगा तो वैसे एलिमेंट पे ध्यान दिया जाएगा जिसमें क्लास का वैल्यू डिफाइंड होगा कोलैप्स। ओके, अब यहाँ पे अगला एट्रीब्यूट आप सेट कर दो डेटा टारगेट। इसी में डिफाइन करेंगे कि कौन सा एलिमेंट खुलेगा। जैसे बाय डिफ़ॉल्ट ये एलिमेंट मोबाइल पे बंद होगा तो इसी एलिमेंट को खोलना है, इसलिए हम पहले इसमें आईडी का कुछ वैल्यू डिफाइन करेंगे। जैसे मैंने आईडी का वैल्यू डिफाइन कर दिया मेन्यू। अब यही मेन्यू आप हैश के सिंबल के साथ यहाँ डिफाइन कर दो। हैश के सिंबल के साथ डिफाइन करने का मतलब है कि ये किसी आईडी का वैल्यू है। तो इसका सिंपल सा मतलब हो गया कि अब इस बटन पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे वैसा एलिमेंट खुलेगा जिसमें आईडी का वैल्यू मेन्यू डिफाइंड होगा। ज़रा इस बटन के अंदर कुछ राइट कर दीजिए। जैसे मैंने बटन के अंदर राइट कर दिया मेन्यू, रन करके ज़रा टेस्टिंग कीजिए। देखिए डेस्कटॉप पे ऐसा दिखा, लेकिन जैसे ही मोबाइल पे जाएंगे देखिए यहाँ पे बटन दिखा जिसमें क्या रिटर्न है मेन्यू। आप इस पर क्लिक करोगे तो देखिए मेन्यू खुला, फिर आप क्लिक करोगे तो बंद हो जाएगा। लेकिन यहाँ मेन्यू नहीं चाहिए, यहाँ हमें आइकन को इंसर्ट करना है। सो आप मेन्यू जो राइट किए थे उसे आप रिमूव कर दो और आइकन इंसर्ट करने के लिए आप स्पैन टैग को शुरू करके ऐसे बंद करोगे और सिंपली इसमें क्लास का वैल्यू आप डिफाइन कर देंगे nav bar toggler hyphen icon. तो ऐसा करने से नैव बार के लिए जो आइकन होना चाहिए बाय डिफ़ॉल्ट आ जाएगा। देखिए नैव बार का स्पेलिंग गलत है, इसको इस तरह से सही से राइट करेंगे। मैं रन करके इसकी टेस्टिंग करता हूँ। डेस्कटॉप पे ऐसा दिखा, देखिए मोबाइल पे जाते ही ऐसा दिखेगा, क्लिक करेंगे तो खुलेगा, फिर क्लिक करेंगे तो बंद हो जाएगा। तो यही होता है फ्रेमवर्क। आप देखो आपका काम कितना आसान हो गया, सिर्फ आप क्लास का वैल्यू राइट कर रहे हो और ऑटोमेटिक सारा टास्क परफॉर्म हो रहा है।
लेकिन अगर आप bootstrap नहीं पढ़ोगे तो क्या प्रॉब्लम आएंगी, आपको H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट के माध्यम से ये सारा चीज़ कस्टम बनाना होगा और इतनी आसानी से बनेगा भी नहीं। अगर इस तरह का टॉपिक फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं तो कभी समझ में नहीं आएगा आपको, क्योंकि एक ही बार में अगर इतना सारा चीज़ पढ़ेंगे तो डेफिनेटली आप नहीं सीख पाओगे। स्टेप बाय स्टेप किसी चीज़ को सीखते हैं तो समझ में आता है। तो अगर ये वीडियो समझ में नहीं आ रही है तो आप प्रैक्टिस करने के लिए काम कर सकते हो। आप इसका 10 मिनट देखो, पाउज कर दो, उतना की प्रैक्टिस करो, फिर 10 मिनट देखो, पाउज कर दो, उतना की प्रैक्टिस करो। अगर आप ऐसे देखोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और अगर हर वीडियो ऐसे ही प्रोजेक्ट के पैटर्न पे पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे ऑनलाइन software engineering classes में इनरोल कर सकते हो, क्योंकि इसमें जो भी लैंग्वेज आप पढ़ोगे सिर्फ प्रोजेक्ट ही प्रोजेक्ट होता है। हमने इसको ऐसे तैयार किया है जिस तरह से हर लैंग्वेज में कम से कम 3 से 4 प्रोजेक्ट तो एटलीस्ट है ही, और कोई भी प्रोजेक्ट रिपीट नहीं होता है। हर बार नया आइडिया, नया प्रोजेक्ट इसमें आपको पढ़ाया जाता है। जो स्टूडेंट पढ़ रहे हैं उनको क्या फ़ायदा हो रहा है अगर ये जानना चाहते हैं तो एक बार ये जो लाइव कमेंट आपके बगल में चल रहा है ज़रा उसको पढ़िए। वहाँ प्रीमियम स्टूडेंट ज़रूर कमेंट किए होंगे, उसे देखकर आपको आइडिया हो जाएगा कि आपको इसमें किस प्रकार की एजुकेशन प्रोवाइड की जाएंगी। चलिए ज़रा आगे पढ़ाई करते हैं। हमने नया बार तो बना लिया, अब हमें इन दोनों को बनाना है। तो ज़रा ध्यान से देखिए, यहाँ पे लेफ़्ट साइड में ये है और राइट साइड में ये है, लेकिन जैसे ही मोबाइल पे जाएगा ये ऑटोमेटिक ब्रेक होकर फ़ोटो पहले दिखेगा और फिर उसके नीचे आपका टेक्स्ट दिखेगा। तो ये फंक्शनैलिटी हम bootstrap में रो और कॉलम के माध्यम से अचीव करते हैं। सो जब भी आपको लेफ़्ट में कोई अदर कंटेंट, राइट में कोई अदर कंटेंट सेट करना हो और कंप्लीट उसको responsive बनाना हो मोबाइल पे जाते ही, तो रो कॉलम की सहायता लेंगे। कैसे रो और कॉलम बनाते हैं ज़रा उसको देखिए। यहाँ देखिए कंटेनर फ्लूइड कहाँ बंद हुआ, यहाँ पे इसके ठीक बाद पहले एक डब्बा क्रिएट कर लीजिए। ये डब्बा आपके वेबसाइट के विड्थ को डिफाइन करेगा, यानी कि रो और कॉलम का क्या विड्थ होगा उसको ये डिफाइन करेगा। तो मैं यहाँ डिफाइन कर देता हूँ कंटेनर। तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर इसके अंदर रो और कॉलम क्रिएट करेंगे तो ऑटोमेटिक उसका विड्थ उतना ही होगा जितना कंटेनर का विड्थ होगा। सबसे पहले एक डिव एलिमेंट क्रिएट करेंगे और फिर इसमें क्लास का वैल्यू ऐसे डिफाइन कर देंगे रो। कभी भी रो के अंदर ही कॉलम बनेगा। अब जैसे इसका डायग्राम देखिए आपको समझ में आ जाएगा। ये एक सिंगल डब्बा हुआ, अब इसके अंदर इस तरह का दो डब्बा हुआ। तो ध्यान से देखिए, ये जो बाहर वाला डब्बा आपका है ये कहलाएगा रो, और अंदर वाला ये जो डब्बा है और ये जो डब्बा है ये इस रो का कॉलम कहलाएगा, यानी कि ये पहला कॉलम और ये दूसरा कॉलम। तो गौर से ऑब्जर्व कीजिए, ये दोनों कॉलम रो के अंदर बंद है। इसका मतलब प्रोग्रामेटिकली भी अगर कॉल्यूम क्रिएट होगा तो पहले रो बनेगा और फिर उसके अंदर कॉल्यूम क्रिएट होगा। इसीलिए मैंने रो बनाने के लिए डिव में क्लास का वैल्यू रो डिफाइन कर दिया। अब आपको डिसाइड करना है कि इस रो के अंदर कितना डब्बा बनाना है। अगर आपको चार डब्बा बनाना है तो चार बार डिव एलिमेंट शुरू करेंगे। लेकिन ज़रा यहाँ पे देखिए, यानी कि वेबसाइट के डिज़ाइन में हमें दो डब्बा बनाना है, पहला ये, दूसरा ये। पहले में राइट करेंगे और दूसरे में फ़ोटो को सेट करेंगे। तो दो बार डिव एलिमेंट को शुरू करके ऐसे बंद कीजिए। ये पहला डिव एलिमेंट और ये दूसरा डिव एलिमेंट। जब भी हम कॉल्यूम क्रिएट करेंगे उसका कुछ ना कुछ विड्थ ज़रूर होगा। देखिए विड्थ कैसे डिफाइन करेंगे, डिव एलिमेंट में क्लास का वैल्यू डिफाइन कर देंगे कोल, इसके बाद डिफाइन कर दीजिए एम डी और फिर डिफाइन कर दीजिए सिक्स, फिर यहाँ डिफाइन कीजिए कोल एम डी सिक्स। कोल का मतलब है कॉल्यूम, एम डी का मतलब है सात सौ अड़सठ पिक्सल से नीचे का स्क्रीन और सिक्स इसका विड्थ है। जब भी रो के अंदर हम कॉल्यूम क्रिएट करेंगे उसका विड्थ हम वन से लेकर ट्वेल्व के बीच में डिफाइन कर सकते हैं। सबका अलग अलग विड्थ आपको देखने को मिलेगा, लेकिन ध्यान दीजिए दोनों मिलाकर अगर ट्वेल्व हो गया तो उससे ज़्यादा आप नहीं दे सकते हो। जैसे सिक्स और सिक्स क्या हो गया ट्वेल्व, यानी कि एक रो के अंदर कैसे भी जो विड्थ होगा वो मैक्सिमम ट्वेल्व होना चाहिए। भले ही आप एक ही कॉल्यूम बनाओ लेकिन मैक्सिमम इसका जो विड्थ होगा वो ट्वेल्व होगा। ट्वेल्व का मतलब हो गया हंड्रेड परसेंट, और अगर हम सिक्स सिक्स कर देते हैं तो फिफ्टी परसेंट विड्थ इसका, फिफ्टी परसेंट विड्थ इसका। वैसे ही अगर आप यहाँ पे डिफाइन कर देते हो फोर तो देखिए बारह में कितना बच गया आठ, तो आठ आप यहाँ डिफाइन कर दो तो दोनों मिलाकर कितना हो गया बारह। तो बारह से ज़्यादा नहीं दे सकते हैं, बारह से कम आप दे सकते हो या बारह दे सकते हो दोनों मिलाकर, या तीनों मिलाकर, या चार डब्बा है तो चारों मिलाकर आप बारह दे दो। जैसे देखिए मैं यहाँ पे दो कॉलम और क्रिएट कर देता हूँ तो इस रो के अंदर, तो इस रो के अंदर चार कॉलम हुआ, लेकिन चारों कॉलम के विड्थ को जरा ऐड कीजिए, छः छः बारह और छः अठारह और छः चौबीस, यानी कि गलत हो गया, बारह से ज़्यादा नहीं हो सकता है। तो आप एक काम कर सकते हो थ्री थ्री, यहाँ भी थ्री और यहाँ भी थ्री। अब आप ऐड करो चारों को, तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह। ओके, तो मैक्सिमम कितना होगा एक रो के अंदर विड्थ बारह। चाहे आप एक कॉल्यूम बनाओ तो और चाहे आप दो या तीन कॉल्यूम बनाओ तो। मैं यहाँ डिफाइन कर देता हूँ सिक्स और यहाँ भी डिफाइन कर देता हूँ सिक्स। ओके, टेस्टिंग करना चाहते तो आप एक काम करो, इसमें आप बीजी हाइफन प्राइमरी कलर आप डिफाइन कर दो और फिर इसमें कोई और कलर आप डिफाइन कर दो, जैसे मैंने बीजी डेंजर डिफाइन कर दिया। थोड़ा सा पैडिंग बढ़ा दीजिए, मैंने पैडिंग फाइव इसमें दिया और यहाँ भी पैडिंग फाइव ऐसे डिफाइन कर देता हूँ। रन करके टेस्ट कीजिए कैसा दिखता है।
ज़रा देखिए विड्थ पता चला आपको सिक्स सिक्स विड्थ कितना हुआ, फिफ्टी परसेंट और फिफ्टी परसेंट। अगर मैं यहाँ पे एट कर दूँ और यहाँ पे फोर कर दूँ तो इसमें विड्थ किसका ज़्यादा होगा, इसका, क्योंकि इसमें जो क्वांटिटी है वो ज़्यादा है। रन करके टेस्ट कीजिए, देखिए इसका विड्थ ज़्यादा हो गया, इसका कम। अगर मैं ज़्यादा करता हूँ यानी कि बारह से ज़्यादा, जैसे देखिए यहाँ मैं डिफाइन कर देता हूँ बारह, तो कितना हो गया बारह आठ बीस, तो एक लाइन में नहीं दिखेगा, ऑटोमेटिक ब्रेक होकर नीचे आ जाएगा। मैं रन करके टेस्टिंग करता हूँ, देखिए बारह वाला ब्रेक होकर नीचे आ गया, क्योंकि दोनों को ऐड करने के बाद मैक्सिमम बारह से ये लिमिट क्रॉस हो रहा है, इस वजह से ये दिक्कत आया। सो मुझे लगता है कॉल्यूम का कॉन्सेप्ट आप समझ चुके होंगे। हमने टेस्टिंग करने के लिए ये चीज़ दिया था, सो आप इसको रिमूव कर दो यहाँ से और इसे भी आप यहाँ से रिमूव कर दो। अब चलिए ज़रा पहले इसे राइट करते हैं पहले डब्बे में। तो ये रहा पहला डब्बा। आप एच वन टैग को शुरू करके ऐसे बंद करो और इसके अंदर आप उस कंटेंट को इस प्रकार से राइट कर दो। तो मैंने वहाँ से कॉपी पेस्ट किया है उस कंटेंट को। अब इसके ठीक नीचे आप पी एलिमेंट को शुरू करके ऐसे बंद करेंगे और पी एलिमेंट के अंदर आप इसको राइट कर देंगे। तो मैंने कॉपी किया वहाँ से और यहाँ पे ऐसे पेस्ट कर देता हूँ। ज़रा रन करके टेस्ट कीजिए कैसा दिखता है। देखिए बाएं साइड वाले डब्बे में दिखा। पहले हम सब कुछ सेट कर लेते हैं, फिर हम उसे अरेंज करेंगे सही से। अब दाहिने साइड ज़रा फ़ोटो को सेट करते हैं। तो इस प्रोजेक्ट में जो भी फ़ोटो मैं यूज़ कर रहा हूँ सारा फ़ोटो आप डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हो। एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए वीडियो का। चलिए फ़ोटो जो सेट करना है वो राइट वाले कॉल्यूम में सेट करना है। ये रहा राइट वाला कॉल्यूम। जो मैं फ़ोटो अभी यूज़ करने वाला हूँ वो फ़ोटो इमेजेस फोल्डर के अंदर मैंने रखा है। फ़ोटो का नाम है ऑफिस और एक्सटेंशन कोड है पीएनजी। इसका विड्थ फ़िलहाल के लिए छोड़ दीजिए, अल्ट ज़रूर डिफाइन कर दीजिए। जैसे मैंने अल्ट डिफाइन कर दिया ऑफिस पिक, तो किसी कारण से अगर इमेज डिस्प्ले नहीं होगा तो उस केस में ऑफिस पिक डिस्प्ले हो जाएगा। ज़रा रन करके इसकी टेस्टिंग कीजिए, देखिए ऐसा दिखा, बहुत विड्थ है इसका। तो आप एक काम कर सकते हो, इसका विड्थ कॉल्यूम के अनुसार हंड्रेड परसेंट पे कन्वर्ट कर सकते हो। सिंपली आप इसमें विड्थ एट्रीब्यूट का इस्तेमाल करो और इसमें आप पास कर दो हंड्रेड परसेंट, तो जितना कॉल्यूम का विड्थ होगा ऑटोमेटिक कंट्रोल हो जाएगा। रन करके टेस्ट कीजिए, देखिए कुछ ऐसा दिखाई दिया। मुझे ऊपर से नीचे दोनों को एक साथ मूव करना है, मैं कैसे मूव कर सकता हूँ? देखिए दोनों का मेन कंटेनर कौन है, ये आप रो में भी डिफाइन कर सकते हो। वैसे मैं मेन कंटेनर में डिफाइन करता हूँ एम टी फाइव, इसका मतलब क्या हो गया, margin top five, automatic container खिसकेगा, उसके साथ साथ रो और कॉल्यूम भी नीचे खिसक जाएगा। रन करके ज़रा टेस्टिंग कीजिए, देखिए कुछ ऐसा दिखाई दिया। अब चलिए ज़रा इसका फ़ॉन्ट डिज़ाइन करते हैं। सो अगर आपको फ़ॉन्ट की आवश्यकता है तो आप सर्च कर सकते हो इस तरह से गूगल फ़ॉन्ट, एंटर प्रेस कीजिए, यहाँ से ढेर सारा फ़ॉन्ट का डिज़ाइन आपको देखने को मिलेगा। जो भी आपको अच्छा लगे वो आप यहाँ से चूज़ कर लो। जैसे मैं ये वाला चूज़ कर लेता हूँ।
और देखिए यहाँ पे, यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है डिज़ाइन, थोड़ा सा बोल्ड या इटालिक जैसा भी डिज़ाइन चाहिए, जैसे मैं ये चूज़ कर लेता हूँ जो हल्का बोल्ड है ये वाला, और फिर यहाँ इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद देखिए एम्बेड का ऑप्शन दिखा, ये जो लिंक आपको मिले इसको कॉपी कर लीजिए और जो आपका index dot H T M L है इसके हेड एलिमेंट के अंदर इस तरह से लिंक को पेस्ट कर दीजिए। और ध्यान से देखिए ज़रा, यहीं पे डिफाइंड है कि फ़ॉन्ट फैमिली कैसे यूज करेंगे। आप यहाँ से फ़ॉन्ट फैमिली को कॉपी कर लो और जैसे अगर आपको फ़ॉन्ट फैमिली इस एच वन में इस्तेमाल करना है तो क्लास या आईडी का कोई भी वैल्यू आप सेट कर दो। जैसे मैंने इसमें आईडी का वैल्यू सेट कर दिया ऑफिस टाइटल, और ये जो पी एलिमेंट है इसमें मैं क्लास का वैल्यू सेट कर देता हूँ ऑफिस डिस्क्रिप्शन। तो देखिए डिस्क्रिप्शन के लिए मैंने डी ई एस को डिफाइन किया। अब एक्सटर्नल सी एस एस का पेज क्रिएट कर सकते हैं या इसी में कोड कर सकते हैं। सो मैं एक्सटर्नल सी एस एस का पेज ऐसे क्रिएट करता हूँ। मैं इसे सेव कर देता हूँ सी एस एस फोल्डर के अंदर, इसका नाम डिफाइन कर देता हूँ style dot C S S. ज़रा इसे लिंक कर दीजिए style dot C S S को index dot H T M L के अंदर। लिंक करने के लिए क्या करेंगे, लिंक टैग को शुरू करेंगे और रिलेशनशिप एट्रीब्यूट का वैल्यू डिफाइन कर देंगे स्टाइल शीट। उसके बाद एच रेफ एट्रीब्यूट के वैल्यू में डिफाइन कर देंगे कि सी एस एस फोल्डर के अंदर style dot C S S नाम का फाइल है, इसी में जो कोड हम करेंगे उसका इफेक्ट इस पेज में देखने को मिलेगा। सो किसे डिज़ाइन करना है हमें, इसको ऑफिस टाइटल को यहाँ जो दिख रहा है उसे। तो आ जाइए यहाँ पे क्लास का वैल्यू है ऑफिस हाइफन टाइटल, आप ऐसे सेलेक्ट कर सकते हो ऑफिस टाइटल को और सिंपली आप फॉन्ट फैमिली ऐसे डिफाइन कर दीजिए जैसे गूगल ने आपको रिकमेंड किया हो। तो ध्यान से देखिए यहाँ पे दो फॉन्ट फैमिली है, तो ये आपके सिस्टम का फॉन्ट फैमिली डिफ़ॉल्ट है। किसी कारणवश अगर गूगल का फॉन्ट काम नहीं करेगा तो उस केस में ये फॉन्ट आपका काम कर जाएगा। ज़रा रन करके टेस्टिंग कीजिए कैसा दिखता है। मैंने पेज को रिलोड किया, देखिए कुछ ऐसा दिखाई दिया। और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए आप यहाँ पे ब्रेक दे दो, यानी कि डेवलप से पहले आप ब्रेक का सिंबल दो। आज ही index dot H T M L में सिंपली मैं यहाँ पे ब्रेक का इस्तेमाल करता हूँ। रन करके टेस्ट कीजिए, देखिए कुछ ऐसा दिखाई दिया। इसको थोड़ा सा और अच्छा दिखाने के लिए आप इसमें लेटर स्पेसिंग का इस्तेमाल कर सकते हो। सो सी एस एस वाले पेज में आ जाइए और लेटर हाइफन स्पेसिंग का इस्तेमाल कीजिए, जैसे मैंने यहाँ डिफाइन कर दिया फाइव पिक्सल। रन करके टेस्टिंग कीजिए, देखिए कैसा दिखता है। ऐसा दिखाई दिया। थोड़ा सा लाइन हाइट का इस्तेमाल कीजिए ताकि इनके बीच में लाइन की दूरी बढ़ जाए। सो ऐसे डिफाइन करेंगे लाइन हाइफन हाइट को। मैं यहाँ डिफाइन कर देता हूँ थर्टी पिक्सल। टेस्टिंग कीजिए, बहुत कंजस्टेड हो गया, इसको और ज़्यादा बढ़ाइए, जैसे मैंने फिफ्टी पिक्सल डिफाइन कर दिया, अब सही है।
मुझे लगता है इसका जो साइज़ है वो छोटा होना चाहिए तो अच्छा दिखेगा। तो इसका साइज़ छोटा करने के लिए इसका एलिमेंट भी आपको अलग रखना होगा। सो आप यहाँ से इसे रिमूव करो डेवलप एनीथिंग को, और इसके ठीक बाद आप यहाँ पे एच थ्री का इस्तेमाल करो और इसमें आप ऐसे डिफाइन कर दो डेवलप एनीथिंग। इसमें क्लास का वैल्यू कुछ डिफाइन कर दीजिए, जैसे मैंने क्लास का वैल्यू डिफाइन कर दिया ऑफिस हाइफन सब टाइटल। ओके, ज़रा डेकोरेट कीजिए ऑफिस हाइफन सब टाइटल को। यहाँ पे आएंगे सी एस एस वाले पेज में और ऐसे सेलेक्ट कर लेंगे ऑफिस हाइफन सब टाइटल को। फॉन्ट फैमिली सेम रखेंगे, लेटर स्पेसिंग वगैरह सेम रखेंगे। पहले सेम कोड कॉपी करके पेस्ट कर दीजिए इसके अंदर और टेस्ट कीजिए कैसा दिखता है। देखिए ऐसा दिखा। प्रोजेक्ट बनाते वक्त ये सारी करेक्शन करनी पड़ती है क्योंकि एक ही बार में आप प्रोजेक्ट को कंफर्म नहीं कर सकते, इसलिए बार बार उसमें चेंज करके देखते हैं। जब तक अच्छा ना लगे तब तक हम चेंज करते रहते हैं। ज़रा इसका हम साइज़ बढ़ाएंगे जो डेवलप एनीथिंग है उसका। सो आज ये स्टाइल डॉट सी एस एस में यहीं पे साइज़ बढ़ाने के लिए फॉन्ट हाइफन साइज़ प्रॉपर्टी का इस्तेमाल कीजिए। साइज़ डिफाइन कर दीजिए 40 पिक्सल, रन करके टेस्ट कीजिए। बहुत हो गया 40 पिक्सल, और कम कीजिए इसे। तो ये सारा चीज़ आपको खुद से ट्राई करके देखना होगा तो अच्छी तरह से आप प्रोजेक्ट को डेवलप कर पाओगे फ्यूचर में। अब चलिए ज़रा इसे डिज़ाइन करते हैं। इसमें क्लास का वैल्यू क्या डिफाइंड है ज़रा देख लीजिए। क्लास का वैल्यू है ऑफिस हाइफन डिस्क्रिप्शन। आज ये स्टाइल डॉट सी एस एस में और ऐसे सेलेक्ट कर लीजिए ऑफिस हाइफन डिस्क्रिप्शन को। मैं इसका फॉन्ट फैमिली कंप्यूटर का डिफ़ॉल्ट रख देता हूँ सैंस हाइफन सेरिफ। ज़रा देखिए रन करने पे ऐसा दिखा। कलर इसका थोड़ा सा हल्का कीजिए, शार्प 32 32 32 ऐसे डिफाइन कर दिया। रन करके टेस्ट करने पे देखिए कुछ ऐसा दिखाई दिया। तो यहाँ देखिए मैंने थोड़ा सा बदलाव कर दिया है इसमें, मैंने सबको कैपिटल लेटर में राइट कर दिया है। और यहाँ देखिए लाइन हाइट जहाँ पे 50 पिक्सल मैंने डिफाइन किया था उस पर मैंने 20 पिक्सल लाइन हाइट को डिफाइन कर दिया। अब ज़रा ऑफिस डिस्क्रिप्शन को और अच्छा दिखाना है, सो आप इसमें भी इस तरह से लेटर स्पेसिंग का इस्तेमाल करो इस प्रकार से, और ज़रूरत के अनुसार आप लेटर स्पेसिंग को डिफाइन कर दो। जैसे मैंने जैसे मैंने 5 पिक्सल डिफाइन कर दिया। रन करके टेस्ट करते देखिए कुछ ऐसा दिखाई दिया। अब इसके ठीक नीचे हम बटन को क्रिएट करेंगे। कैसे बटन क्रिएट होगा, आज ये इंडेक्स डॉट एच टी एम एल के अंदर पी टैग के ठीक बाद इस तरह से बटन को शुरू करके बंद करेंगे। पहले बटन में कैपिटल लेटर में आप राइट कर दीजिए गेट मोर इन्फो और इसमें क्लास का वैल्यू आप डिफाइन कर दो बी टी एन और फिर इसके बाद अगला क्लास वैल्यू आप डिफाइन कर दो डेंजर। तो ऐसा करने से होगा क्या, देखिए बटन क्रिएट होगा और इसका डेंजर वाला कलर आ जाएगा ऐसे। थोड़ा सा पैडिंग दीजिए बटन में, तो चारों दिशा से पैडिंग देने के लिए आप यहाँ पे डिफाइन कर दो पी हाइफन थ्री। रन करके टेस्ट कीजिए, देखिए ऐसा दिखा। तो मैं चाहता हूँ पी हाइफन थ्री सिर्फ आपका टॉप और बॉटम से हो और लेफ़्ट और राइट से अलग हो, तो टॉप और बॉटम के लिए पी वाई थ्री दीजिए और लेफ़्ट और राइट के लिए पी एक्स फाइव कर दीजिए। तो लेफ़्ट राइट में पी एक्स फाइव और टॉप बॉटम में पी वाई थ्री। रन करके टेस्ट कीजिए, देखिए ऐसा दिखाई दिया। कॉपी पेस्ट कर लीजिए और यहाँ राइट कर दीजिए कॉन्टैक्ट अस, इसका कलर चेंज कर दीजिए। जैसे मैंने कलर डिफाइन कर दिया, जैसे मैंने कलर डिफाइन कर दिया B T N hyphen primary. Run करके टेस्ट कीजिए कैसा दिखता है। देखिए कुछ ऐसा दिखाई दिया। मुझे दोनों बटन को एक ही बार में ऊपर से नीचे मूव करना है तो कैसे कर सकते हैं। ये जो पी एलिमेंट है इसमें हम मार्जिन बॉटम देंगे, ऑटोमेटिक दोनों मूव हो जाएगा नीचे की तरफ। ये रहा पी एलिमेंट, आप इसमें एम बी का इस्तेमाल करो और एम बी फाइव आप डिफाइन कर दो तो इसके नीचे मार्जिन बॉटम फाइव पास होगा, जिसकी वजह से ये दोनों एक ही बार में नीचे आ जाएगा। रन करके टेस्ट कीजिए, देखिए ऐसा दिखाई दिया। ज़रा इस पैराग्राफ को ऊपर से नीचे थोड़ा सा और मूव कीजिए तो इसी में आप क्लास का वैल्यू यानी कि पैराग्राफ में क्लास का वैल्यू आप ऐड कर दो एम टी हाइफन थ्री। रन करके टेस्ट कीजिए, थोड़ा सा मूव हो गया, ठीक है। इन दोनों के बीच में थोड़ा सा दूरी बढ़ाना है बटन के बीच में, कैसे बढ़ाएंगे, ये देखिए जो पहला बटन है इसी में आप चाहो तो मार्जिन राइट पास कर सकते हो, थ्री टू जो भी आपकी इच्छा हो। मैंने रन किया इसे, देखिए स्पेस आ गया दोनों के बीच में। मुझे इन तीनों को एक ही बार में वर्टिकली सेंटर में रखना है, ये कैसे होगा। पहले तो इन तीनों को एक डिव एलिमेंट से बंद कीजिए। तो कोल एम डी सिक्स के अंदर जहां आपका एच वन शुरू हो उसके ठीक पहले डिव एलिमेंट को शुरू करेंगे और जहां आपका बटन बंद हो रहा है वहां पे डिव को ऐसे बंद कर देंगे। अब देखिए ज़रा इस डिव के अंदर पूरा आ गया। अब ये डिव जिसके अंदर बंद है इसी में D hyphen flex class value add करेंगे और फिर अगला क्लास वैल्यू हम इसमें ऐड कर देंगे अलाइन आइटम्स सेंटर। तो ऐसा करने से ऑटोमेटिक इस कॉलम के अंदर ये जो डिव एलिमेंट है यह वर्टिकली सेंटर में जाएगा और अगर ये डिव एलिमेंट वर्टिकली सेंटर में गया तो इसके अंदर का सारा कंटेंट भी वर्टिकली सेंटर में जाएगा। मैं रन करके इसकी टेस्टिंग करता हूँ, देखिए वर्टिकली सेंटर में आ गया। ज़रा इसकी रेस्पॉन्सिव की टेस्टिंग कर लीजिए, मैंने इस तरह से छोटा किया, देखिए सही से ब्रेक होकर दिखा।
ये फ़ोटो बड़ा ही कंजस्टेड है दोनों बटन से। हम एक काम कर सकते हैं, दोनों बटन में मार्जिन बॉटम पास कर सकते हैं। सो देखिए ये रहा बटन, इसमें इस तरह से एम बी डिफाइन कीजिए और ऐसे डिफाइन कर दीजिए एम बी फाइव। इस बटन में भी डिफाइन कर दीजिए इस प्रकार से एम बी फाइव। तो ऐसा करने से इन दोनों बटन के नीचे स्पेस बनेगा और फ़ोटो कंजस्टेड नहीं दिखेगा आपका। रन करके ज़रा टेस्टिंग कीजिए, ये देखिए परफेक्ट। मुझे उम्मीद है ये सारा चीज़ आपको समझ में आया होगा। ये मेरा फर्स्ट लाइव क्लास था यूट्यूब पे, कोई आइडिया नहीं था कि किस तरह से लाइव टीच करना है students को। मैंने पूरा कोशिश किया जिस तरह से प्रीमियम स्टूडेंट को हमारे द्वारा पढ़ाया जाता है वैसे ही लाइव ट्रेनिंग आपको दी जाए। और इस तरह से हर वीडियोज़ को पढ़ने के लिए आप हमारी ऑनलाइन कोर्सेज़ को ज्वाइन कर सकते हो। और अभी अगर ज्वाइन करते तो बहुत सारा डिस्काउंट्स भी आपको मिलेगा। एटलीस्ट हमारे एग्जीक्यूटिव को कॉल कीजिए, वो सारी इन्फॉर्मेशन दे देंगे आपको। WAP Institute के वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।